UPTET 2021 में आवेदन के दौरान रजिस्ट्रेशन करने के बाद से स्टेप टू में फ़ीस पेमेंट करना है। बहुत से अभ्यर्थी फ़ी पेमेंट करने के बावजूद भी उनका आगे प्रोसेस नहीं हो पा रहा है और बार बार उनसे फ़ी पेमेंट करने वाला विंडो ही ओपन करके दिखाया जा रहा है दोबारा पेमेंट करने के संदर्भ में। तो इस कंडीशन में अभ्यर्थियों के तमाम प्रश्न आ रहे हैं कि अब हमें क्या करना चाहिए। देखिए, जैसे ही आप फ़ी पेमेंट वाला विंडो ओपन होगा तो एक्शन के नीचे सेलेक्ट लिखा गया है। अगर आपने फ़ी पेमेंट कर दिया है तो फिर आपके सामने ये विंडो ओपन होकर के आ जाना चाहिए जिसमें स्टेप टू में फ़ी पेड लिख करके आ जाएगा। लेकिन बावजूद इसके अगर फ़ी आपका कट चुका है और ये वाला विंडो ओपन नहीं हो रहा है, फ़ी पेड वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है, मतलब कि बार बार फ़ी पेमेंट करने के लिए बोला जा रहा है, तो उस कंडीशन में आपको करना क्या है। इस सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये प्रॉब्लम आती क्यों है। तो साइट पर कंजेशन की वजह से और बहुत ज़्यादा ओवरलोड की वजह से साइट सही से रिस्पॉन्ड नहीं कर पाती है और जहां से फीस आपका कटा यानी कि आपके अकाउंट से और जिस अकाउंट में ये सबमिट हुआ मतलब जमा हुआ, उस अकाउंट के द्वारा रिस्पॉन्ड नहीं किए जाने की वजह से बार बार वही विंडो आपको दिखाया जाता है कि आपको पेमेंट करना है। तो इस कंडीशन में आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपके अकाउंट से पैसे कट चुके हैं तो उस स्थिति में ये विंडो आपके सामने ओपन हो रहा होगा। एक्शन के नीचे जो सेलेक्ट लिखा गया है उसी पर आप दोबारा क्लिक कर दीजिए। एक्शन के नीचे जो सेलेक्ट लिखा गया है उस पर जब आप दोबारा क्लिक कर देंगे तो फिर आपका अगर फ़ी में फ़ी पेमेंट हो चुका होगा तो आपका फ़ी पेड वाला विंडो ओपन होकर के आ जाएगा। कहने का मतलब कि रिस्पॉन्ड नहीं करने की वजह से ये सभी समस्याएं आती हैं। आप सिंपली अगर फ़ी पेमेंट कर चुके हैं, आपके अकाउंट से कट चुका है, तो आप सेलेक्ट पर फिर से क्लिक करिए, आपका फ़ी पेड वाला विंडो ओपन होकर के आ जाएगा। उसके बाद आप, आप अपना आवेदन कंप्लीट कर पाएंगे। दोस्तों, UPTET में आवेदन को लेकर के बहुत से अभ्यर्थियों के डाउट हैं, जैसे कि आवेदन कैसे फिल करना है, जिनका रिजल्ट घोषित नहीं हुआ है, जिनके पास MARKSHEET नहीं है वो MARKSHEET नंबर कैसे फिल करें, MARKSHEET नंबर कहाँ होता है और आपके पर्टिकुलर किसी स्ट्रीम के किसी MARKSHEET पर वो नंबर कहाँ पर मेंशन होता है, इसके रिगार्डिंग एक डेडिकेटेड वीडियो। और इसके अलावा APPEARING में किस प्रकार से आवेदन करना है, साथ ही साथ BACK लगी है तो आपका मान्य होगा या नहीं, और इसके अलावा जो MINIMUM और मैक्सिमम AGE LIMIT UPTET 2021 में रखी गई है वो कितनी है, ऐसे तमाम प्रश्नों का जवाब डेडिकेटेड वीडियोज़ में मैं दे रखा हूँ। आप लोग के तमाम प्रश्न आते हैं, आप अगर उन सभी वीडियोज़ को एक बार देख लें तो आपके सभी डाउट क्लियर हो सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं सभी वीडियोज़ का लिंक दे रहा हूं, आप सभी वीडियोज़ को देखिए, जिस भी मुद्दे से आपका जुड़ा हुआ समस्या है उस वीडियो को देखिए, आपके सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।